सत्ताधारी नेताओं ने दिया झूठा आश्वासन, तीस वर्ष से नहीं बनी सड़क। बता दें कि 2024 में हाथरस लोकसभा की विधानसभा इगलास के ग्राम पंचायत गहलऊ के पांच गांवों ने तीस वर्ष से टूटी पड़ी सड़क को लेकर वोट न डालने का निर्णय लिया था, लेकिन वोट की खातिर सत्ताधारी नेता मौके पर पहुंचे और सड़क बनवाने का जनता को आश्वासन दिया। वोट डलवाने आए जो कि इगलास गोंडा मेन रोड से भैया के पुलिया से नगला माधो नगला वीरा होकर श्याम मढ़ी पंपापुर हस्तपुर अलीगढ़ रोड से मिलती है, लेकिन अभी तक कोई भी नेता अथवा अधिकारी वापस नहीं लौटा। जनता का कहना है कि हमारी सड़क नहीं बनी तो हम अब की बार सारी ग्राम पंचायत गहलऊ वोट का बहिष्कार करेगी। संवाददाता बहादुर सिंह aligarh।
दोस्तों, मैं बहादुर चौधरी, Pawan Kamal News। आप देख रहे हैं कि आज जब चुनाव हुआ था तो तब इस गहलऊ ग्राम पंचायत में वोटों का बहिष्कार हुआ था। तब कुछ लोग, नेता लोग आए थे, एसडीएम वगैरह भी आई थी, वो जनता को आश्वासन दे के गई थी कि जो इगलास विधानसभा में लिंक रोड इगलास गोंडा रोड से ये हस्तपुर अलीगढ़ के लिए मिलता है, वो रोड का करीब करीब 25-30 साल से बना नहीं है। तो उस रोड को लेकर के जनता ने वोटों का बहिष्कार किया था। तो तब यहाँ मौजूदा ब्लॉक प्रमुख नरेंद्र चौधरी गोंडा से और अब वाल्मीकि अनूप प्रधान की घरवाली आई थी, तो जनता को आश्वासन दे करके गई थी कि इस रोड को 2024 में बनवा दूंगी। तो अब जनता से हम आपको रूबरू कराते हैं कि वोट पड़ने के बाद आपके बीच में कोई अधिकारी या कोई विधायक या सांसद या ब्लॉक प्रमुख आए या नहीं आए, इस रोड की कंडीशन आप देख रहे होंगे। तो आपको रूबरू कराते हैं इस गांव की जनता से। आपका नाम क्या है?
प्रथम सिंह।
मैं ये जानना चाहूँगा कि जब चुनाव हुआ था लोकसभा का तो आपने वोटों का बहिष्कार किया था, वो किस बात को लेकर किया था?
इस रोड के रोड रोड को बनवाने के लिए।
रोड को बनवाने के लिए बहिष्कार किया था। आपके बीच में नेता लोग आए थे जब
आए थे, विधायक भी आए थे, एमपी भी आए थे, दूसरा प्रमुख भी आए थे।
आपसे आपसे क्या आश्वासन देकर के गए थे वो?
ये तो 2024 में हम बनवा देंगे इसे, अभी बनवा देंगे चुनाव के बाद ही।
और फिर उसके बाद में कोई यहाँ आया, गिट्टी पड़ी या कोई सर
इसके बाद में कोई नहीं आया, इसके बाद में कोई नहीं आया अभी तक, ना कुछ नहीं हुआ।
ना कोई सर्वे हुई? तो ये जन लोगों का कहना है कि अभी तक वोट पर वोट लेने के बाद कोई भी नेता या कोई अधिकारी अभी तक नहीं आया और नहीं अभी तक कोई गिट्टी पड़ी। तो इसके बारे में और गांव के लोग हैं, उनसे भी जानना चाहूँगा कि भैया आप इस गांव के हो ना?
हाँ जी, गाँव के।
क्या नाम है आपका?
राहुल।
राहुल। आपने वोटों का बहिष्कार किया था, किस वजह से किया था?
हाँ जी, करियो सा। जा रोड के मामले में करियो।
तो यहाँ विधायक और जो एसडीएम वगैरह जो आए थे तो आपको क्या आश्वासन देकर के गए थे?
जी 2024 में रोड पक्का हो जाएगा चुनाव के बाद।
अभी तक कोई यहाँ सर्वे करने के लिए या कोई गिट्टी वगैरह कोई ठेकेदार कोई आया नहीं आया?
यहाँ अठिया कोई भी नहीं आया।
तो इसके बारे में आपकी भी क्या राय है? अभी तक कोई नेता या विधायक या अधिकारी नहीं आया है, तो आगे का आपका क्या विचार है, क्या करना चाहते हो?
विचार वो सबरी जनता करेगी, वो सबको विचार रहेगा।
आप बताएंगे आपका आगे के लिए विचार क्या है?
यह अगर रोड बनवा दें तो सही है, ना तो फिर फिर बहिष्कार होगा वोटन को, आगे फिर भी चुनाव होगा।
देखो, इनका कहने का मतलब ये है कि अगर अब के बहिष्कार हमने वोटों का किया था, रोड का आश्वासन नेता लोग देके गए थे, अगर हमारा रोड नहीं बनता है तो आगे के लिए बिल्कुल पूरी ग्राम पंचायत गहलऊ का वोट वोट डालने का बहिष्कार किया जाएगा, रोड भी जाम किया जाएगा और सभी नेताओं के खिलाफ जनता आवाज़ उठाएगी। नमस्कार।